गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग हिंदी टू में पाठ नौ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है अमर वाणी। अमर का मतलब अर्थ क्या होता है? जो कभी ना मरे। वाणी मतलब क्या है? बोली। वैसी बोली जो क्या है? अमर है। आइए पाठ आरंभ करने के पहले कठिन शब्द पढ़ते हैं। पहला शब्द क्या है? कर्म। क्या पढ़ेंगे? कर्म, सदैव, श्रेष्ठ, विद्वान, मस्तिष्क, अध्ययन। प्रेमचंद साहित्यकार हैं, कहानीकार हैं, महात्मा गांधी, एडिसन, टॉलस्टॉय। पहला, इस संसार में कर्म करते करते ही सौ वर्ष जीने की इच्छा करो। ये किसमें कहा गया है? यजुर्वेद। यजुर्वेद क्या है? वेद हमारे धर्म ग्रंथ है। वेद कितने होते हैं? चार प्रकार के। जिसे ऊपर के क्लास में आप जाओगे तो इसके बारे में विस्तार से पढ़ोगे। यजुर यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वेद क्या होते हैं? चार हैं। ये क्या है? ये पंक्तियाँ किसे ली गई है? यजुर्वेद से। क्या है इसका अर्थ? इस संसार में कर्म करते करते ही सौ वर्ष जीने की इच्छा करो। यजुर्वेद में क्या कहा गया है कि अगर सौ वर्ष जीने की इच्छा है तो हमें क्या करनी चाहिए? हमें काम करते रहना चाहिए, कर्म करना चाहिए। दूसरा क्या है? ऋग्वेद में देखो, दूसरे ऋग्वेद भी क्या है? वेद का प्रकार है। ऋग्वेद में देखो क्या कहा गया है? मिलकर चलो, मिलकर बोलो और अपने मनों से एक ही दिशा में सोचो। ऋग्वेद में भी क्या शिक्षा दी गई है हमें? क्या कहा गया है? मिलकर रहने का, मिलकर बोलने का और मिलकर विचार प्रस्तुत करने के ऐसा सोच रखो, अकेलापन नहीं, सिर्फ़ अकेले चलने के नहीं, साथ में मिलजुल कर रहने की क्या की गई है? सीख दी गई है। जैसे मिलकर चलो, मिलकर साथ मिलकर चलो, मिलकर बोलो, मिलकर आपस में मिलजुल कर रहो, तभी ना हमारे विचारों में भी, हमारे इसमें भी मिल्लत रहेगी, एकता रहेगी। और अपने मनों से एक ही दिशा में सोचो। और विचार ऐसे होने चाहिए कि सबकी सोच एक जैसे मतलब मिलकर साथ चलो, साथ बोलो और सोच सबकी एक होनी चाहिए। अब देखो, प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद ने क्या कहा है?
खाने और सोने का नाम ही जीवन नहीं है। उनके अनुसार, प्रेमचंद के अनुसार क्या है? खाने और सोने का नाम क्या है? जीवन नहीं है। जीवन नाम है सदैव आगे बढ़ने की लगन का। हमें क्या है? जीवन का नाम क्या है? आगे बढ़ने का। मेहनत करते जा मेहनत करके हमें क्या करना है? आगे बढ़ना, सदैव आगे बढ़ना। ये नहीं कि ये जीवन क्या है? खाने और पीने के लिए और सोने के लिए नहीं है। हमें खाने और सोने का नाम क्या है? उनके अनुसार जीवन नहीं है। जीवन क्या है? काम करने का, कर्म करने का और सदैव आगे बढ़ने का नाम है। जिसमें दया नहीं है उसमें कोई श्रेष्ठ गुण नहीं है। ये किसके कथन है? किसकी वाणी है? हजरत मोहम्मद की। हजरत मोहम्मद कौन है? है मुस्लिम, मुसलमानों के क्या है? धर्म गुरु है, तो उनका है। तो क्या है? जिसमें दया नहीं है उसमें कोई श्रेष्ठ गुण नहीं है। ये किसका कथन है? हजरत मोहम्मद का। उसके बाद, अरे आलसी, चींटी के पास जा, उसके श्रम को देख और श्रमशील बन। ये किसमें कहा गया है? बाइबल में। बाइबल क्या है? ईसाइयों का क्या है? होली बुक है ना। तो इसमें क्या कहा गया है कि जिसमें नहीं क्या है? अरे आलसी, चींटी के पास जाओ। आप लोग कभी देखी होगी चींटी क्या है, एक लाइन से चलती है, एक पंक्ति में चलती है, यही है। और आप देखोगे चींटी बार बार कोशिश करती है, जो काम नहीं होता वो ऊपर चढ़ेगी, नीचे गिरेगी, फिर उसी रफ्तार में ऊपर कोशिश करते रहेगी। अगर एक चीज, बहुत बार आप लोग देखते होगे ची, ची, चींटी क्या करती है, चीनी का एक दाना लेके जाती है बहुत धीरे धीरे मेहनत से, लेकिन वो उस काम में क्या करती है, लगातार कोशिश करती रहती है। तो तो बाइबल में क्या कहा गया देखो, अरे आलसी, मतलब आलसी मत बनो, चींटी के पास जाओ और चींटी के के पास जाओ, उसके श्रम को देखो, उसके काम करने को, उसके मेहनत को देखो और श्रमशील बनो। और क्या बनो? मेहनती बनो। जिस प्रकार चींटी मेहनत करती है, हमें भी उसी प्रकार क्या करना चाहिए? मेहनत करना चाहिए, लगातार मेहनत करते रहना चाहिए। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी ने क्या कहा है, उस जीवन को नष्ट करने का हमें कोई अधिकार नहीं जिसे बनाने की शक्ति हमें न हो। महात्मा गांधी क्या कहते हैं कि हमें उस जीवन को नष्ट करने का कोई अधिकार नहीं जिसे हमने क्या किया है, बनाया ही नहीं है। जिस जीवन को हमने बनाया नहीं है तो उसे हमें उसे नष्ट करने का भी क्या है, अधिकार नहीं है। उसके बाद देखिए चाणक्य ने क्या कहा है, राजा का आदर केवल अपने राज्य में होता है, किंतु विद्वान का सम्मान सब जगह होता है। चाणक्य ने क्या कहा है, राजा का आदर, एक राजा क्या है, अपने राज्य में ही क्या है, महान माना जा माना जा सकता है, लेकिन अगर आप विद्वान हैं तो आपकी क्या है, पूजा सभी जगह होगी, आपकी चर्चा क्या होगी, सभी जगह होगी, सभी लोग क्या करेंगे, आपका सम्मान करेंगे। तो वही बात करते हैं कि राजा का आदर केवल अपने राज्य में ही होता है, जो जहाँ का राजा होता है वहाँ की प्रजा ही उसका सम्मान करती है, किंतु विद्वान का सम्मान सब जगह होता है। विद्वान लोगों का क्या होता है? आदर सभी जगह होता है। उसके बाद देखिए, जो सुख चाहता है उसे विद्या नहीं प्राप्त हो सकती और जो विद्या प्राप्त करना चाहता है उसे सुख नहीं मिल सकता। जो सुख पाना चाहता है उसे विद्या सीखने का मोह छोड़ना होगा और विद्यार्थियों को सुख का त्याग करना होगा। चाणक्य ने पुनः क्या कहा है? जो सुख चाहता है उनके अनुसार विद्या चाहने वालों को क्या होना चाहिए? सुख नहीं मिलता। जो सुख चाहता है उसे क्या होती है? विद्या नहीं प्राप्त होती। उसे विद्या, जो सुख चाहता है उसे विद्या प्राप्त नहीं होती और जो विद्या प्राप्त करना चाहता है उसे सुख नहीं मिलता। कहने का अर्थ है कि जो सुखी व्यक्ति, जो सुख चाहता है, जो हमेशा अपने बारे में, अपने स्वार्थ के लिए, अपने आराम के बारे में सोचता है, उसे क्या है? कभी भी विद्या प्राप्त नहीं होती। और जो विद्या प्राप्त करना चाहता है उसे क्या करना होता है? उसे सुख कभी नहीं मिल, मिलता है। और जो सुख पाना चाहता है उसे क्या करना होता है? विद्या सीखने का मोह क्या कर देना होता है? छोड़ देना होगा। अगर मान लो तुम सुख चाहते हो तो तुम्हें क्या है? विद्या नहीं मिलेगी। और तुम विद्या पाना चाहते हो तो तुम्हें क्या करना होगा? सुख छोड़ना होगा। और विद्यार्थी को जो विद्या अर्जन करते हैं, विद्यार्थी को क्या है? सुख का त्याग करना होगा। विद्यार्थी जब सुख का त्याग करेंगे तभी वो विद्या ग्रहण कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात कही गई ना। जो सुख चाहता है उसे विद्या प्राप्त नहीं हो सकती और जो विद्या प्राप्त करना चाहता है उसे सुख नहीं मिल सकता। जो सुख पाना चाहता है उसे विद्या सीखने का मोह छोड़ना होगा और विद्यार्थी को सुख का त्याग करना होगा। ये किसने कहा है? चाणक्य ने, कि विद्यार्थी को क्या करना होगा? सुख का मोह त्यागना होगा। उसके बाद आइए एडिसन ने क्या कहा है। मस्तिष्क के लिए अध्ययन की उतनी ही आवश्यकता है जितनी शरीर को व्यायाम की। व्यायाम करने से क्या होता है? हमारा शरीर चुस्त तंदुरुस्त रहता है। तो कहते हैं ना कि शरीर को तंदुरुस्त रखना है तो क्या करना चाहिए? हमें व्यायाम करना चाहिए। लेकिन एडिसन क्या कहते हैं? एडिसन ने किसका बल्ब का आविष्कार किसने किया था? एडिसन ने ही ना। तो वो क्या कहते हैं कि बताओ, मस्तिष्क के लिए अध्ययन की उतनी ही आवश्यकता है जिस तरह शरीर के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम की आवश्यकता है, कसरत की आवश्यकता है, उसी तरह मस्तिष्क को, दिमाग को तंदुरुस्त रखने के लिए क्या है? अध्ययन की आवश्यकता है। मतलब पढ़ना जरूरी है। अगर आप अपने दिमाग को स्वस्थ रखना चाहते हैं अच्छा रखना चाहते हैं तो हमें पढ़ना ज़रूरी है। मस्तिष्क के लिए अध्ययन उतना ही ज़रूर उतना ही आवश्यकता है, सॉरी, मस्तिष्क के लिए अध्ययन की उतनी ही आवश्यकता है जितनी शरीर को व्यायाम की। उसके बाद देखो, खराब पुस्तकें पढ़ना विष के समान है। किसने कहा है? टॉल्स्टॉय ने। विष के इसको बोलते हैं जहर को। तो गंदी पुस्तकें, बुरी पुस्तकें पढ़ना क्या है? विष के समान है, एक जहर के समान है, जो क्या करता है? हमारे दिमाग और हमारे शरीर को धीरे धीरे क्या करता है? नष्ट कर देता है। इसलिए हमें अच्छी पुस्तकें पढ़नी चाहिए, जिससे हमारे क्या है? ज्ञान बढ़े। ठीक है बच्चे, ये कुछ क्या थी? अमर वाणी। अब आइए शब्दार्थ देखते हैं। कर्म, काम, त्याग करना, छोड़ना, सदैव, हमेशा ही, मस्तिष्क, दिमाग, सम्मान, आदर, इज्जत, अध्ययन, पढ़ना। आप लोग शब्दार्थ याद करिएगा और अपनी कॉपी में लिखिएगा। धन्यवाद।